अब आप जरा बेस लगाना सीख लीजे वाज़िद आज आपने ऐसे बताना है जैसे घरों के अंदर हमारी वाटीन जो बैठी है उनको पता हो तो सबसे पहले मेंक나ा करने संखा है अगर आपके आपके आयुल आया होँ थबया कि भाड़ आपने ऊई नकाल और तरी है पहले लगा लिए आप याद रखें जब या जादर राइट लगाते हैं तो वो ग्रे हो जाता है, ठीक है? सलमा के लिए कितना मुश्किल है ना, ऐसे बैट ना हम बहुत हलका लगा रहे हैं, as you can see यह देखे अब बहुत जादर लगाने की जरूरती नहीं है अब बहुत माइड फाउंडेशन है, बहुत हलका सा है याद रखे कि यह अपलाए कर रहे हैं ब्रश से लेकिन इसके बाइस को जो इधन करेंगे वो हाथों से करेंगे यह मैंने बाजी से शीखा है क्योंकि देखें जो स्मूदनिस आपकी फिंगर टिप के साथ जादा चीओ ब्लेंड अब उसके बद सौफ्टी यह फिंगर टिप के साथ आप ब्लेंड करना शुरू करने लाए अच्छा अब हाथ भी आपने ऐसे चलाने तो हवा में जैसे चलाओं क्योंकि बहुत सेंसिटिव एरिया होता अंडर आएका यहाब आप टैपिंग करें यह देखें पुरे फेस पर लग ज़िए फाउंडेशन अधिंग यहाँ भी अगर ब्लेंट करना वाई क्या है कि जब हम फाउंडेशन लगाते हैं क्योंकि हमने लिक्फिट फाउंडेशन यूज किया है तो पाउडर इसी लगाते है कि प्रोड़क को ब्लॉक कर दिया जाए तो हम हलकल का पाउडर से टैप कर रहें बहुत ज्यादा नहीं घ़ुस पाउडर क्या दो प्रेस पाउडर से पमगाने उनमा, अब को अगर आप प्रफ काउड़ा एं यू जबहगा रोता है ये अडेक महना तो इंसदीरण नागते ब्लॉक कैंद्रॉक्प्र यह कंल रिके कज़या में से पाउड़ लंए YouTube आगया है अचा मेरे सवाल जैसे Salma की लोग है तो Salma की लोग बहुत मतला बहुत ब्यूटिफ़ली दिमिस्टिक लोग है ना कि बहुत बहुत जादा इस्टन है तो आपने इनको पाउडर लगा लिया पाउडर लगाने के बाद इनके चेहरे पर क्या करेंगा अचा अरफ य पाली कैन्वस की तरह हो जाता है जैसे पेंटिंग आप कहीं पर भी लाइने ड्राव कर लें तो उस तरीके से हो जाता है तो हम बात हलका हलका भी उनकोंटूर करेंगे ता पहले वो दिखा देंगे पहले हम आपको दिखाना चाहते हैं एक वीडियो जो कॉन्टूरिंग कि कॉन्टूरिंग किस तरह से की जाती है आए देखते हैं उसके बाद हम बाजे से बात करेंगे प्रीज वाच्टूरिंग से आप अपने फेस के मुफ्तलिफ हिस्सों को शेप और डेफिनेशन दे सकते हैं कॉन्टूरिंग में आप स्केन कालर को शेट के साथ गहरा करके वो स्पार्ट्स छुपाते हैं टिन पर फोकस गम करना चाहते हैं और शाथ वाले हिस्से को equipped करते हैं ओवल स्कूर हुए मीजशेपी हर घार हमारी फेसी होटी है और इनी शेप से हम कॉन्टूरिंग करते हैं से आप मोटे चेहरे को पतला दिखा सकते हैं अपनी नाग को पतला और खुबसूरत बना सकते हैं और राउंड चिन, T-Zone और चीक्स को भी प्रॉपर शेप दे सकते हैं कॉंटॉरिंग के बेसिक स्टेप्स ये हैं बेस लगाना, सही प्रोड़क्ट और ब्रश का इंतखाब अपने चेहरे को मैप आउट करना, हाइलाइटिंग अपनी स्किन टोन के हिसाब से राइट कॉंटूर कलर का इलतखाब और कॉंटूर करना जी, बताईए तो क्या है कि ये जो इंस्टाग्राम पर जो लोग करते हैं लेकिन फिर सब की शक्रेफिकें लेकिन सेमें लग रही होती हैं क्यूंकि आप अपने हिसाब से नहीं कर रहे होते हैं आप देखते हैं कि अच्छ ने ऐसा किया है तो मैं भी एक कर लोग खिए जो मैंने भी लाइनर ड्रॉ करना हमेशा मैं बताता हूँ आपका एंगल सही हो होना चाहिए, ठीक़? ów, आप जरूरी है, कि अगर आपके बाप ब्रश नहीं तो आपसे ऐसे गांगर नहीं होगी आप इसके साथ cimento कर सकते हों और इसके साथ dhot होना चाहिए जो चाहिए कि आप पर कि लेस बाइसे अब यह contouring के shade है, ठीक है, यह contouring के shade है. आचा यह यह palette थो होता है? यह यह अऔर यह आज मिल जाता है, और यह आज़ाएज ले अवेलिबल है बazaar में. एक्सेप्ट उरूज, उरूज के पास ने उसकता है यह. हमने यह brown colour लिया ठीक है, brown colour लिया again, वो जो liner रहांने ड्रॉख कर रही ही थी अभी कौन्टोर करके तो मैं हमेशा साहे बताता हूँ कि यहां से लिफ के सेंटर से काम के सेंटर में स्केल रखे और आपके यह लाइन के रिएट कर दी सी Simply के लाइन के रिरियर ख corona और उसके बाद अस लाइन को भीड रख अभलेंगेा अपटाइस? यह नहीं मूते ही और उसके बाद पष्द you all the confidence in you कि अभूट जादा वह ऐसा ब्राऊन का ब। आ false कशरक वे आपने भोन बातिज हाओेदी और मॉलना उसी साइट पे भी हम इसी तरीके से करेंगे यह हमने यह किया ठीक है और हलका सा उपर लगाया अच्छा उपर लगाने का फाइदा क्या होता है इधर लगाने का वाई यह जहां जहां पर ब्राउन कलर लगेगा वह चीज चोटी लगे also there's a a display एक लिदी क्या अच्छा अगेह अगेन वह पी हल्का सा करें आप उसके बाद हम चेटिर्पे करेंगे हल्का सा कलर्रम यह थेंगे हल्का हल्का सा और क्योंकि फेस यहां से लंबा है अगर हम यहां पर बहुत जादे लगाएंगे तो बहुत लंबा लगेगा तो हम इस जगह पर कर रहे हैं बस अचाहिए आप लोग सीख लीजे बड़ा इंपोर्टन्ट है यह आप कंटूर किस तरह से करें कंटूरिंग से आप अपने फेस को बहतर बना सकत हम बढले बना नाख तो हम उस ज Officer बलीजे करें बना ह sürगे और अजय है अफिर दने के लिए फ्रश तरह ज़िए हम यहां पर पे लिंगे शाजओित टिर्स लीज़ोरी चीज़ों के बहुत ज़ादे एधर नहीं लगाएंगे तो असलिक है बहुत जादे शाइना जाती है हलक हलका सा अहलका सा अहलका सा कि इस जगह पर तक इस जगह हाइलाइट फ्रेख एधर ठीक है अब हम आजाएंगे आई मेकप पे अचा आई मेकप के मापस वीडियो है अगर आई मेकप की वीडियो है तो प्लीज में बता देज़े अगर आई मेकप की वीडियो हमारे पास है तो लाइनर की अगर वीडियो है कि लाइनिंग हमारे पास है या नहीं है मुख्तलिफ आई शेप्स के लिए मुख्तलिफ मेकप किया जाता है क्यूंकि आप पर स्मोकी आईज अच्छी लग रही है इसका कतई मतलब ये नहीं कि दूसरों पर भी अच्छी लगे वाइट सेट आई, क्लोस सेट आई, आखों की डिफरेंट बेसिक शेप्स है इन शेप्स को अलग-अलग आई मेकप सूट करता है मस्कारा, आई-लाइनर, फेक लैशे, आई-शेडो, ग्लेटर और आई-शेडो, प्राइमर्स आई मेकप के लिए लाजमी है कुछ बेसिक शेप्स आई मेकप ये है नाच्रल आई मेकप, शिमरी आई, कैट आई, सॉफ्ट एब्रीडे आई मेकप, हैवी आई-लाइनर, ग्राफिक आई-लाइनर, और स्मोकी आईज अच्छा जी ये तो बहुत शुक्रिया, तालिया तो बजाएं क्या होगा है हाजी, हम आई मेकप पे आते हैं, उसके बाद एक क्विज का कुछ सिचुएशन है, जो मैं आप लोगों के साथ करूँगा, लेकिन पहले आई मेकप की तरफ चलते है, ज़रे ये गौर से देख लीजेग लिजेग प्रीज, सब पहले हम आई-ब्रो को शेप करेंगे हलका स सिर्फ उसको फिनिश करने के लिए हलका साम आई-ब्रो पे लगाने हैं, बात लाइट साथ है, सालेंस, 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 साल अच्छा, you always use brown, brown आप इस्तमाल करते हैं, brown color से softness आती है, अगर में काला बना दूँगा तब बहुत ज्यादा मचूर और हार्श लगने लगेंगे, ठीके, उसके बास, simple, मैं dark brown shade ये है मेरे पास, ये dark brown shade लिया मैंने, ठीक है, ठीक है, और उसको मैंने हाथ पर उसकी द्रस्पती कर लिया और ये lid पर मैं सिर्फ, socket line के पास ये मैं लगा रहा हूं, as you can see, इस जगह पर, और मैंने आखों के पर कोई bass lace लिए लगाई है, very nice, very nice अच्छा ये background थोड़े change कीज़ेगा, हवाएं लगा दीज़ेगा, इस ही film का है, हवाएं, जब Harry Mads Hazel का, ये कर दिया, उसके बाद, हलका सा मैंने ये color लिया, गीला करके brush के साथ, और उसको मैंने लिट पे, उसको कहते हैं, okay, अच्छा ये लगाने के बाद हलका सा, क्योंकि जब आप कोई भी color लगाते हैं, तो गीला करके जब आप लगाते हैं, तो ये line बन जाती है, तो जब wet होता है, तो उसी वक्त, आप उसको finger tip के साथ blend कर लें, like this, ताकि वो line ना बने, okay, अच्छा ये, आज वाजद का मुकाबला है, वाजद ने रानी आपा को तकरीबन 20 साल पीछे लेके जाना है, आज 20 साल रानी आपा पीछे से ले जाएंगी, इसके फॉरण बाद हम और बिल्कुल एंड के अंदर हम रानी आपा को दिखाएंगे, तो इसके फॉरण बाद रूज का मेकप है, और उसके बाद रानी आपा का है, इसको आई मेकप चल रहा है, सलमा का, और अब हम आई लाइनर लगाएंगे, तो अगर किसी और के लगा रहा है, अगर अपना लगा रहा है, तो आपनी शीशा पकड़ना है, और मेरा कोई क्लोस अब बनाएगा, शीश गैजे लाइस के साथ, यह कि लाइसे, चल के लाइट तो आपने यह लगाया पूरakahया यह उठाया यह इस तरीका सापने लैशных लाइन को फॉलो करना है, तो यू थैन अपक् लाइड इसली luckily मैने बाछ सारे लोगों को देखाय जब लोग सीखना आ रहे होते है, मेरेज सब्सक्राइब कर दो कि अच्छाइब कर रहा हूं, क्योंकि मुझे उसकी ब्लेंडिंग करनी है, यह देखें, अच्छा, सल्मा के जो मेकप है, यह सल्मा किन आउकाद के लिए पहन सकती है, शादी के लिए पहन सकती है, अच्छाइब के लिए पहन सकती है, अच्छा, नीचे देखें, नीचे, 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 क्यारी और झाले उनीचे, य castle एको आउकाद नीचे, टरोगरे में के लिए एक है, यड़ आचे, ज ऐसकता धिन ज बहिए पहन में आईखें, यorenat य। झान देखें, यड़ तु़रिए जुड़़ token मेंना ईच्था झान झाल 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 तो यह दूसरी आंक में ब्रेक्वे करेंगा, ठीक है? दूसरी आंक में ब्रेक्वे करेंगा तो यह छोटी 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 सी चीज है और अगर नीचे भी अंडर आए भी थोड़ा सा ब्राउन लगाते हैं मैं इन्ठी करके दिखाँगा, तो क्या होगा? पूरी आंक आपके एक शेप में आ जाती है और वहां खुशूरत लगने लगती है अचा मेकप कोई बहुत बड़ी वह नहीं है, बस सोच के करना है मेकप दूसरी आंक पे भी इसी तरीके से करेंगा मैं अजर के दिखाँ झा रचागा है कि दोस्तरूरत लगन जड़ा है बापके म से किसा नही करेंगा अचांचा करेंग acquisition आंक अजर सोच किन दोसे किसानी आंक में यह तोसे किसा उसके में एंड़ सकिवाउत झाल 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 तीन से चार मिनिट में सल्मा के बाल बनने वाले हैं एन लेट सी अगर आगर आगर पकलो जए तो क्या है कि हम स्ट्रेट कर रहे हैं सारे बालों को और हलका सा नीचे नीचे झाल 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 कि अचाश्ट दो अलग अलग लोग हैं सलमा असिम, काट्रीना असिम यह थे यह थो